थाना एत्माद्दौला क्षेत्र में पार्षद पति और दुकानदार सरकारी जमीन पर आरो प्लांट बनवा रहे थे। सरकारी जमीन पर किए जा रहे अवैध निर्माण को नगर निगम की टीम ने रुकवा दिया। इससे पार्षद पति और प्रवर्तन दल की टीम में जमकर तीखी बहस हुई। नगर आयुक्त अंकित खंडेलवाल के निर्देश पर थाना एत्माद्दौला क्षेत्र में आरो प्लांट लगाने के नाम पर सरकारी जमीन पर किए जा रहे अवैध निर्माण को नगर निगम की टीम ने रुकवा दिया। कार्रवाई के दौरान भारी संख्या में मौके पर पहुंचे दुकानदारों और सभासद पति से प्रवर्तन टीम के साथ तीखी बहस भी हुई। यमुना ब्रिज पेट्रोल पंप के सामने एक पानी की टंकी काफी समय से बनी हुई थी। आते जाते राहगीर पानी पीने के लिए इस टंकी का उपयोग करते थे, लेकिन वार्ड सड़सठ के पार्षद पति श्याम सुंदर अग्रवाल उर्फ बॉबी और कन्फेक्शनरी की दुकान करने वाले रामस्वरूप मिलकर टंकी को तुड़वाकर वहां पर पक्की दुकान का निर्माण करा रहे थे। इस बात की शिकायत स्थानीय लोगों ने नगर निगम प्रशासन से की थी। शिकायत मिलने के बाद नगरायुक्त ने एक्शन लेने के निर्देश प्रवर्तन दल प्रभारी को दिए। आदेश के अनुपालन में मौके पर पहुंचे प्रवर्तन प्रभारी डॉक्टर अजय कुमार सिंह ने मौके पर राजस्व निरीक्षक वैभव यादव को भी वहां बुलवा लिया। जमीन की नाप जोख की गई तो पता चला कि जितनी भूमि पर पहले टंकी बनी हुई थी उसके आसपास की भूमि जिस पर दुकानदार कूड़ा आदि डाल रहे थे उसे भी घेर कर निर्माण कराया जा रहा था। इस पर प्रवर्तन प्रभारी ने तत्काल प्रभाव से निर्माण कार्य को रुकवा दिया। इस दौरान पार्षद पति और बाजार के कुछ दुकानदारों का कहना था कि वे यहां पर लोगों के लिए आरो प्लांट स्थापित करा रहे हैं। इसको लेकर काफी बहस भी हुई। निगम के अधिकारियों ने इस पर कहा कि जब तक उन्हें नगर निगम से परमिशन नहीं मिल जाती वे निर्माण कार्य को न कराएं। SEA News के लिए आदर्श शर्मा की रिपोर्ट।